नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Shiksha Academy में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जीव विज्ञान की कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की MCQs। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो का पहला प्रश्न है, वनस्पति शास्त्र का जनक कौन है? वनस्पति शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, यानी थियो थियोफ्रेटस को ही वनस्पति शास्त्र का जनक कहा जाता है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला है, नाइट्रोजन यौगिकीकरण में निम्नलिखित में से कौन सी फसल सहायक है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि चावल। इसका सही आंसर है चावल। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, इनोवा क्या है? तो दोस्तों इनोवा एक वायरस का नाम है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा इनोवा एक वायरस है। इसके बाद नेक्स्ट है, कैक्टस में शूल किसका रूपांतर है? कैक्टस में शूल किसका रूपांतर है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि यह पत्ते का रूपांतर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरिंजी पुष्प के 12 वर्ष में एक बार खिलने का क्या कारण है? तो ये फूल है एक, इस फूल का नाम है कुरिंजी पुष्प। तो यह 12 साल में एक बार खिलता है। तो दोस्तों यह किस कारण से खिलता है? तो इसका कारण है दोस्तों यह फ्लोरिजन श्रवण करता है। क्या? फ्लोरिजन श्रवण के कारण यह 12 वर्ष में केवल एक बार खिलता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट है लौंग है। तो दोस्तों लौंग क्या है? दोस्तों यह इसका सही आंसर है लौंग एक तने की गांठ है। तो ऑप्शन आ जाएगा लौंग एक क्या है? दोस्तों यह तने की गांठ है, तो ऑप्शन आ जाएगा ए। इसके बाद नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पादन है। प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पादन क्या है? दोस्तों प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पादन है कार्बोहाइड्रेट। क्या? कार्बोहाइड्रेट है अंतिम उत्पादन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? किसकी उपस्थिति के कारण? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि यह कोशिका भित्ति जो है यह केवल और केवल पादप कोशिका में पाई जाती है, जंतु कोशिका में नहीं पाई जाती। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यतः मैनग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं? मुख्यतः मैनग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पर पाए जाते हैं? दोस्तों यह पाए जाते हैं कहाँ पर? सुंदरबन डेल्टा में ही पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र से तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी तंत्र से तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं, जैव भू रासायनिक चक्र। इसके बाद नेक्स्ट है, वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित करती है। क्या अवशोषित करती है? तो दोस्तों यह करती है ऑप्शन नंबर तीन, अल्ट्रा वायलेट किरणों का यह अवशोषण कर लेती है, क्या? Option B. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों मछलियों, यह एक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन किया जाता है, एक्थियोलॉजी में। इसके बाद नेक्स्ट है, लुई पाश्चर ने किसकी खोज की थी? लुई पाश्चर ने किसकी खोज की थी? दोस्तों लुई पाश्चर ने यह रेबिस रोधी टीके की या, या रेबीज के टीके की खोज की थी लुई पाश्चर ने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ऊतक के नख, खुर और सींग बने होते हैं? किस ऊतक के नर, खुर और सींग बने होते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि है क्रेटिन के बने होते हैं। क्रेटिन नाम का एक ऊतक होता है जिसके नर, खुर और सींग बने होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिकी यूनिट अर्थात जीन होते हैं। अनुवांशिकी यूनिट अर्थात जीन होते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो, यानी यह गुणसूत्र होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक मीन है। निम्नलिखित में से एक मीन है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यह फ्लाइंग फिश है। फ्लाइंग फिश है एक मीन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला क्लोन पशु डॉली कौन सा पशु था? पहला क्लोन पशु डॉली कौन सा था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, यह भेड़ थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, डायनासोर थे। डायनासोर थे। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, यह दोस्तों मेसोजोइक सरीसृप थे। कौन? मेसोइंग सरीसृप। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, लार किसके पाचन में सहायक होती है? लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यह है दोस्तों स्टार्च के पाचन में सहायक होती है, इसे ही कार्बोहाइड्रेट कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? तो दोस्तों ऑप्शन फेफड़ा, यकृत, किडनी या फिर ए सभी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फेफड़ा है, तो फेफड़े में दोस्तों ब्लड में जो सी ओ टू और ओ टू की मात्रा रहती है इसका विनियम होता है, और यकृत में भी कुछ जहरीले रसायन रहता है उसका अवशोषण कर लेता है। और तो दोस्तों किडनी में रक्त छनता है, तो सर्वाधिक इसका आंसर जाएगा किडनी, यानी कि इसका मुख्य शुद्धिकरण होता है किडनी में, यानी कि क्षमता है इस किडनी में ही। दोस्तों यह वीडियो इसी प्रश्न के साथ यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।